Hi guys, welcome to current affairs funda. इस वीडियो में हम 20 अगस्त के Current Affairs MCQs करेंगे। अगर आप हमारे Current Affairs वीडियो फॉलो करते हैं तो कम समय में विथ करेक्ट एक्सप्लेनेशन आप सभी current affairs topic easily cover कर पाएंगे। मेरा नाम है अभिषेक शर्मा। चलिए करते हैं शुरुआत इस सेशन को। Ashok Lavasa has resigned from which constitutional body? किस संवैधानिक संस्था से अशोक लवासा ने रिजाइन कर दिया है? The correct answer is option 1, election commission of India. देखिए, election commission of India article 324 में डिफाइन है। अशोक लवासा इलेक्शन कमिश्नर थे जिन्होंने रिजाइन कर दिया है और शायद अब ये एशियन डेवलपमेंट बैंक ज्वाइन करेंगे। 1950 से 1989 तक election commission single member body थी। 16 अक्टूबर 1989 को इसे मल्टी मेंबर बॉडी बनाया गया। वर्तमान में Sunil Arora chief election commissioner हैं। As per the finding of National Cancer Registry Programme report 2020, cancer cases in India is likely to increase of what percent by 2025? National Cancer Registry Programme report 2020 के अनुसार 2025 तक भारत में कैंसर केसेस कितने प्रतिशत तक बढ़ जाएंगे? The correct answer is option 2, 12%। Cancer cases 12% बढ़कर 15 लाख के पार पहुंच जाएंगे 2025 तक। National Centre for Disease Informatics and Research located है बेंगलुरु में। Central India Cancer Research Institute located है नागपुर, महाराष्ट्र में। Shri Chamarajendra Zoological Garden is situated in which city? Shri Chamarajendra Zoological Garden किस सिटी में लोकेटेड है? The correct answer is option 1, Mysuru. देखिए, मैसूर के इस जूलॉजिकल गार्डन में 3 अफ्रीकन चीतास को लाया गया है, जिनमें एक मेल और 2 फीमेल हैं। इन्हें साउथ अफ्रीका के एन वान डाइक चीता सेंटर से लाया गया है। भारत में इससे पहले केवल नेहरू जूलॉजिकल पार्क हैदराबाद में ही चीते रहते हैं। इनकी कैटेगरी IUCN red list में वल्नरेबल है। Uttar Pradesh largest defence corridor will be set up in which district? Uttar Pradesh का लार्जेस्ट डिफेंस कॉरिडोर किस जिले में बनेगा? The correct answer is option 1, Aligarh. India के दो स्टेट्स में डिफेंस कॉरिडोर बनेंगे, एक है उत्तर प्रदेश, दूसरा तमिलनाडु। उत्तर प्रदेश में डिफेंस कॉरिडोर के 6 नोड्स सेलेक्ट किए गए हैं, मतलब जो इन सिटीज़ को आपस में कनेक्ट करेंगे। लखनऊ, झांसी, चित्रकूट, अलीगढ़, कानपुर और आगरा, ये 6 नोड हैं। अलीगढ़ कॉरिडोर 400 हेक्टेयर्स एरिया में बनेगा। डिफेंस कॉरिडोर में एक ऐसा इंडस्ट्रियल बेस या प्लेटफॉर्म तैयार किया जाएगा जो देश के डिफेंस प्रोडक्शन को बढ़ा सके। तमिलनाडु डिफेंस कॉरिडोर में 5 नोड्स यानी सिटीज़ इंटरकनेक्ट होंगी। हाल ही में डिफेंस एक्सपो 2020 लखनऊ में हुआ था। उत्तर प्रदेश के सीएम हैं योगी आदित्यनाथ, यहाँ की गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल और यहाँ की कैपिटल है लखनऊ।
Dhanvantari Rath will provide COVID and non COVID essential health care services to the police personnel of which state और यूटी। धन्वंतरी रथ किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के पुलिस कर्मियों को एसेंशियल हेल्थ सर्विसेज प्रोवाइड करेगा? The correct answer is option 1, Delhi. ये धन्वंतरी रथ पुलिस कॉलोनीज में जाएगा जिसके साथ डॉक्टर्स की टीम होगी और पुलिस एंड उनकी फैमिलीज को एसेंशियल हेल्थ केयर प्रोवाइड करेगा। प्रोजेक्ट निर्माया भी दिल्ली पुलिस पर्सनल से रिलेटेड है। जब दिल्ली पुलिस कर्मी बड़ी संख्या में कोरोना पॉजिटिव होने लगे थे तब ये प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया था। Nagishetti Usha is associated with which of the following sports? The correct answer is option 2, boxing. ये बॉक्सिंग वर्ल्ड चैंपियनशिप की 2 टाइम सिल्वर मेडलिस्ट हैं। इन्हें खेल मंत्रालय द्वारा ध्यानचंद अवार्ड के लिए नॉमिनेट किया गया है। नेशनल स्पोर्ट्स अवार्ड्स 29 अगस्त को राष्ट्रपति द्वारा दिए जाते हैं। 29 अगस्त नेशनल स्पोर्ट्स डे होता है। For what sponsorship amount has Dream 11 acquired the title sponsorship of the 2020 Indian Premier League? Dream 11 ने आईपीएल 2020 की स्पॉन्सरशिप कितनी अमाउंट में एक्वायर की है? The correct answer is option 2, 222 crore. Vivo annually 440 crore रुपए दे रहा था अब तक, जबकि ड्रीम 11 इस साल के सीजन के लिए केवल 222 करोड़ रुपए देगा। तो यहाँ पर बीसीसीआई को लॉस हुआ है। ड्रीम 11 इंडियन कंपनी है जिसे हर्ष जैन एंड भवित सेठ ने शुरू किया था मुंबई से। हालांकि चाइनीज कंपनी टेंसेंट की भी इसमें हिस्सेदारी है जो कि काफ़ी कम है। लास्ट ईयर ड्रीम 11 ने फैन कोड नाम से एक लाइव स्ट्रीमिंग ऐप भी लॉन्च की थी। Papum reserve forest is located in which state? The correct answer is option 1, Arunachal Pradesh. Satellite data के हिसाब से इस फॉरेस्ट एरिया में काफ़ी डिफॉरेस्टेशन देखा जा रहा है। ये हॉर्नबिल बर्ड का एक मुख्य हैबिटेट है। Itanagar wild life sanctuary and Pakke wild life sanctuary से ये घिरा हुआ है। भारत में 4 बायोडायवर्सिटी हॉटस्पॉट्स हैं, हिमालय, इंडो बर्मा, सुंदालैंड जिसमें कि निकोबार आइलैंड्स भी इंक्लूड हैं, एंड वेस्टर्न घाट्स। ये Papum reserve forest Indo Burma hotspot का भाग है। Great hornbill Arunachal Pradesh and Kerala की स्टेट बर्ड है। नागालैंड में हॉर्नबिल फेस्टिवल भी मनाया जाता है और ये क्वेश्चन यूपीएससी में पूछा जा चुका है 2016 में शायद। Who inaugurated a thalassemia screening and counseling center at Indian Red Cross Society's National Headquarters Blood Bank in New Delhi? Thalassemia screening and counselling centre का उद्घाटन नई दिल्ली में किसके द्वारा किया गया है? The correct answer is option 4, Harshvardhan. India में विश्व के सबसे ज़्यादा थैलेसीमिया चिल्ड्रन के केसेस हैं।
यूनियन हेल्थ मिनिस्टर हैं डॉक्टर हर्षवर्धन और वर्ल्ड थैलेसीमिया डे मनाया जाता है 8 मई को। फ्रेंड्स, थैलेसीमिया एक ब्लड डिसऑर्डर है जो कि जीन्स के द्वारा पेरेंट्स से बच्चों में भी पहुंच सकता है। इस ऑर्डर का मेन रीज़न हीमोग्लोबिन की इनफ क्वांटिटी न बनना होता है। जब हीमोग्लोबिन इनफ नहीं बनेगा तो रेड ब्लड सेल्स भी प्रॉपरली काम नहीं करेंगी और जल्द ही इनका टाइम स्पेन भी खत्म हो जाएगा, जिसके कारण हमारी सेल्स में इनफ ऑक्सीजन नहीं पहुंच पाएगी। इसके सिम्टम्स मेनली टायर्ड फील करना और सांस लेने में तकलीफ होना होता है। Satyapal Malik is appointed the governor of which north east state? Satyapal Malik को किस नॉर्थ ईस्ट राज्य का गवर्नर नियुक्त किया गया है? The correct answer is option 2, Meghalaya. Malik साहब तथागत रॉय की जगह लेंगे और मलिक साहब अब तक गोवा के गवर्नर थे। अब गोवर, गोवा के गवर्नर का कार्यभार महाराष्ट्र के गवर्नर भगत सिंह कोश्यारी देखेंगे। मेघालय के सीएम है कॉनराड संगमा एंड यहाँ की कैपिटल है Shillong. Skyroot Aerospace, which successfully test fired its upper stage rocket engine named Raman, is headquartered in which city? Skyroot Aerospace जिसने कि रमन नाम का अपना अपर स्टेज रॉकेट लॉन्च किया है, किस सिटी में बेस्ड है? The correct answer is option 4, Hyderabad. ISRO के फॉर्मर साइंटिस्ट की टीम ने ये स्काई रूट एरोस्पेस क्रिएट किया है। Next question, Who released Atal Ranking of Institutions on Innovation Achievements ARIIA 2020? निम्न में से किसने Atal Ranking of Institution on Innovation Achievements 2020 release की है? The correct answer is option 2, Venkaiah Naidu. इस लिस्ट में ओवरऑल आईआईटी मद्रास टॉप पर रहा है और सेकंड रहा है आईआईटी मुंबई एंड थर्ड है आईआईटी दिल्ली। अगर exclusive higher education institutions for women की बात करें, इसमें Avinashilingam Institute for Home Sciences and Higher Education in Coimbatore of Tamil Nadu first rank पर रहा है। प्राइवेट और सेल्फ फाइनेंस्ड कॉलेजेस कैटेगरी में एसआर इंजीनियरिंग कॉलेज वारंगल का फर्स्ट रैंक पर रहा है। प्राइवेट और सेल्फ फाइनेंस्ड यूनिवर्सिटीज़ में Kalinga Institute of Industrial Technology जो कि उड़ीसा में लोकेटेड है, ये नंबर 1 पर रही है। Government and government aided universities category में मुंबई का Institute of Chemical and Technology first number पर रहा है। Marine Products Export Development Authority which has opened a quality control laboratory for seafood export is located in which city? Marine Product Export Development Authority किस शहर में लोकेटेड है? The correct answer is option 4, Kochi. देखिए, इसने गुजरात के पोरबंदर में क्वालिटी कंट्रोल लैब खोली है। ये डिपार्टमेंट ऑफ कॉमर्स के अंडर काम करता है। Fishery production and sea food export इसके कार्य क्षेत्र में आते हैं।
What is Ninja? Ninja क्या है? The correct answer is option 1, unmanned aerial vehicles. भारतीय रेलवे ने निंजा यूएवीज सर्विलेंस को मजबूत करने के लिए पायलट बेसिस पर सेंट्रल रेलवेज की मुंबई डिवीजन पर ऑपरेट किए हैं। Which country is going to set up an unidentified aerial phenomena task force UAPTF under its navy to investigate UFO sightings? कौन सी कंट्री ने अपनी नेवी के अंडर में एक unified aerial phenomena task force बनाने की घोषणा की है ताकि यूएफओ पर नजर रखी जा सके? The correct answer is option 3, US से। देखिए यूएफओ का मतलब होता है अनआइडेंटिफाइड फ्लाइंग ऑब्जेक्ट्स। चाइना की ओर से स्पाइंग थ्रेट देखते हुए ये स्टेप लिया गया है। इससे पहले यूएस नेवी को कई बार यूएफओ दिख चुके हैं इसकी एरियल रेंज में। Next question, who became first national brand ambassador of Aligarh municipal corporation? Aligarh municipal corporation का पहला राष्ट्रीय एम्बेसडर किसे बनाया गया है? The correct answer is option 1, Shahjahan Mujeeb. ये इंडियन आइडल सीजन 11 के फाइनलिस्ट हैं और साथ ही ऑस्कर में भी नॉमिनेट हो चुके हैं। Shakti microprocessors has been developed by which institution? Shakti microprocessor किस इंस्टीट्यूट द्वारा बनाया गया है? The correct answer is option 2, IIT Madras. Ministry of electronics and IT के माइक्रो प्रोसेसर डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत आईआईटी मद्रास ने शक्ति एंड सीडैक ने वेगा माइक्रो प्रोसेसर बनाया है। Which state will become the epicentre of India's overall steel industry? India में स्टील इंडस्ट्री का मुख्य केंद्र कौन सा राज्य बनेगा? The correct answer is option 1, Odisha. 5 lakh crore रुपए की लागत से यहाँ पर 100 मिलियन टन्स स्टील प्रोडक्शन करने की फैसिलिटी तैयार की जाएगी। Union petroleum and natural gas and steel minister हैं धर्मेंद्र प्रधान। अब कुछ और न्यूज़ देख लेते हैं। हाल ही में राज्यसभा में कुछ सदस्य नॉमिनेट हुए हैं, जिसके कारण संसद में पहली बार 103 महिला सांसद हो गई हैं, 78 लोकसभा में और 25 राज्यसभा में। पहली बार ये आंकड़ा 100 के पार पहुंचा है। Environment, forest and climate change ministry ने 19 इंटीग्रेटेड रीजनल ऑफिसेज बनाए हैं। ये अलग-अलग इंस्टीट्यूशंस की ब्रांचेस को मिलाकर बनाए गए हैं। 1 अक्टूबर से ये ऑपरेशनल होंगे और इनके हेडक्वार्टर्स होंगे शिलोंग, रांची, भुवनेश्वर, बेंगलुरु, चेन्नई, लखनऊ, भोपाल, नागपुर, चंडीगढ़, देहरादून, जयपुर, गांधीनगर, विजयवाड़ा, रायपुर, हैदराबाद, शिमला, कोलकाता, गुवाहाटी एंड जम्मू।
अब देखते हैं प्रीवियस असाइनमेंट में पूछे गए क्वेश्चंस के answer. Recep Tayyip Erdogan is the president of which country? Turkey. Paani Foundation was founded by which actor? Aamir Khan. The headquarters of Insurance Regulatory and Development Authority IRDAI is located in which city? Hyderabad. Ujjivan Small Finance Bank is headquartered in which city? Bengaluru. What is the currency of Malaysia? Malaysian ringgit. अब देखते हैं आज के assignment questions. Sutlej Yamuna canal link is a contentious issue between which two states? Damdama Lake is located in which state? Where is the headquarters of the World Bank? Public Affairs Center, a non-profit research think tank, is situated in which city? Where is the headquarters of the United India Insurance Company? इन सभी क्वेश्चंस के आंसर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर प्रोवाइड करें और साथ में आप सभी Current Affairs Funda को टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियोस अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर Current Affairs की Playlist दी गई है, इसको जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप एंड टेलीग्राम पर शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करके बताएं आपको ये वीडियो कैसी लगी। Thank you.